लव्य व्यवस्ता अध्याई 21 याजकों के लिए विशेश विशेश विधिया। फिर यहवा ने मूसा से कहा हारुन के पुत्र जो याजक है उनसे कहा कि तुम्हारे लोगों में से कोई भी मरे तो उसके कारण तुम में से कोई अपने को अशुध न करे। अपने निकट कुटुम्बियो अर्थात अपनी माता वा पिता वा बेटे वा बेटी वा भाई के लिए वा अपनी कुवारी बहीन जिसका विवाह न हुआ हो जिनका समीपी संबंध है उनके लिए वह अपने को अशुध कर सकता है। पर याजक होने के नाते से वह अपने लोगों में प्रधान है। इसलिए वह अपने को ऐसा अशुध न करे की अपवित्र हो जाए। वे न तो अपने सेर मुंडाए और न अपने गाल के बालों को मुंडाए और न अपने शरीर चीरे। वे अपने परमेश्वर के लिए पवित्र बने रहे और अपने परमेश्वर का नाम अपवित्र न क क्योंकि वे यहवा के हव्य को जो उनके परमेश्वर का भोजन है चढ़ाया करते हैं इस कारण वे पवित्र बने रहें। वह तेरी दुष्टी में पवित्र ठेरें क्योंकि मैं यहवा जो तुमको पवित्र करता हूँ पवित्र हूँ और यदि याजक की बेटी वेशा बन कर अपने आपको अपवित्र करें तो वह अपने पिता को अपवित्र ठेराती हैं वह आग में जलाई जाए और जो अपने भायों में महाया जखो जिसके सिर पर अभिशेक का तेल डाला गया हो और जिसका पवित्र वस्त्रों को पहिदने के लिए संस्कार हुआ हो, वह अपने सिर के बाल बिखरने न दे और न अपने वस्त्र फाडे और न वह किसी लोथ के पास चाये और न अपने पितावा माता के कारण अपने को अशुद्ध करे, और वह पवित्र स्थान से बाहर भी न निकले, और न अपने परमेश्वर के पवित्र स्थान को अपवित्र ठैराए, क्योंकि वह अपने परमेश्वर के अभिशेक का तेल रुपी मुकुट धारन किये हुए है, मैं यहवा हूँ, और वह क वह अपने ही लोगों के बीच में कि किसी की कुवारी करन्या को ब्याहे और वह अपने विर्य को अपने लोगों में अपवित्र न करे क्योंकि मैं उसका पवित्र करने वाला यहवा हूँ फिर यहवा ने मूसा से कहा हारुन से कहा कि तेरे वन्ष की पिढ़ी पिढ़ी में जिस किसी के कोई भी दोशो वह अपने परमिश्वर का भोजन चड़ाने के लिए समीप ना आए कोई क्यों न हो जिसमें दोशो वह समीप ना आए चाहे वह अंधा हो चाहे लंगडा चाहे नकचप्टा हो चाहे उसके कुछ अधीक अंग हो वह उसका पा वा हाथ तूटा हो वह वह कुबड़ा वा बवना हो वह उसकी आख में दोश हो वह उस मनुश के चाई वा खुजली हो वह उसके अंडर चिपके हो वा हरुन याहजग के वंश में से जिस किसी में कोई भी दोश हो, वह यहवा के हव्य चढ़ाने के लिए समीप न आए, वह जो दोश युकत है कभी भी अपने परमेशुर का भोजन चढ़ाने के लिए समीप न आए, वह अपने परमेशुर के पवित्र और परम पवित्र दो उनों प्रकार के भोजन को खाए, परंतु उसके दोश के कारण वह न तो बीच वाले परदे के भीतर आए और न वेदी के समीप, जिससे ऐसा न हो कि वह मेरे पवित्र स्थानों को अपवित्र करे, क्योंकि मैं उनका पवित्र करने वाला परमेश्वर यहोवा हूं। मुसा ने हरुन और उनके पुत्रों को तथा कूल इस्राइलियों को यह बाते कह सुनाए।